हेलो फेंस, प्रेगनेंसी हेल्थ यूटूब चैनल में आपका स्वागत है प्रेगनेंसी से रिलेटेर हर तरह के इनफर्मेटी वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करें प्रेगनेंसी हेल्थ यूटूब चैनल को और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हम प्रेगनेंसी से रिलेटेड जो भी नए वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन सब से पहले आप तक पहुँश सके दोस्तों हर गर्वती महिला का या सपना होता है कि उनके घर आने वाला नन्धा महमान गोड़ा एवं साडीरिक रूप से पुरी तरह स्वस्थ हो और इसके लिए गर्वती महिला प्रेगनेंसी के पहले महिने से ही तैयारी शुरू कर देती है क्योंकि प्रेगनेंसी के दोरान गर्वती महिला दोरा किया गया हरकाम सिसु को भी पर्भावित करता है उसका सीधा सीधा असर उनके गर्व में पल लह सीशु के विकास पर पर रहा होता है प्रेगनेंसी के दोरान हमेशा गर्वती महिला को पोशक तत्व से भरपुर आहार कहीं सेवन करनी चाहिए जिसे उनके सिसु का सही तरीके से साडीरिक एबम मानसिक विकास हो सके दोस्तों आपको बता दे सिसु का गोड़ा एबम काला होना उनके माता पिता के जिन्स पर भी निर्भर करता है फ्रेंट्स आज के इस प्रेग्नेंसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गड़वती महिला प्रेग्नेंसी के दवरान किन चीजों का सेवन करे जिसे उनका होने वाला सीशू स्वास्त एबम गोडा हो किरपे इस वीडियो को अंतक जरूर देखिए सीशू को गोडा एबम स्वास्त रखने के लिए पहला है फ्रेंट्स प्रेग्नेंसी के दवरान नारियल का सेवन दोस्तो नारियल में भरपूर मात्रा में पोशक तत्व मौजूद होते हैं जो सीशू के साडिरिक एबम मानसिक विकास के साथ साथ सीशू के रंग को निखारने में मदद करता है क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में सोडियम, पोटेसियम, कार्बो हाइड्रेट्स और इलक्ट्रोलाइट्स मौजूद होते हैं जो सीशू को गोड़ा बनाने में मदद करता है प्रेगनेंसी के तिसरे महिने से गरवती महिला को प्रति दिन नारियल पानी पीने की सलाह दी जाती है जो सीशू को गोड़ा बनाने के साथ साथ गरवती महिला के सरीर में पानी की कमी को भी दूर करता है क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में इलक्ट्रोलाइट्स मौजूद होते हैं जो गरवती महिला में होने वाले ठाकान एबम डिप्रेशन की समस्या को दूर करता है और उनके सरीर में उर्जा बनाये रखने में मदद करता है ऐसे में गरवती महिला अगर नारियल पानी का सेबन करती है तो उनके होने वाले सिशु गोड़ा अभम स्वस्थ होगा दूसरे है फ्रेंज प्रेगनेंसी के दवरान केशर दूद का सेबन दोस्तों केशर दूद का सेबन गडवती एबम सीशू के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में थाइमिन और डीबोफलाविन जैसे पोशक तत्व मजूद होते हैं जो गडवती महिला को स्वस्त रखने के साथ साथ उनके गड़ में पल लह सीशू के रंग को गोड़ा बनाने में मदद करता है यह गडवती महिला के पाचन किरिया को भी मजबूत करता है और दर्द से भी राहत दिलाने में मदद करता है आप केसर की 5 से 6 से गर्म दूद में अच्छी तरह से मिला कर इसका 7 कर सकती है याद रखें हमेशा इसका 7 सिमित मातरा में ही करें तो बेहतर है इसके ज़्यादा 7 करने से सिसु के मिस कैरेज होने का खत्रा भी बढ़ जाता है तीसरा है फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दोरान आवले का 7 आवले को आयुर्वेद में बहुत ही अच्छा फल माना जाता है क्योंकि इसमें भरपूर मातरा में पोशक तत्म होने के साथ-साथ या कई तरह के प्राकिर्तिक गुनों से भरपूर होते हैं इसमें भरपूर मातरा में बिटामिन सी एबं आयरन मौजूद होते हैं जो गरवती महिला को स्वस्त बनाये रखने के साथ-साथ उनके सरीर में होने वाली खून की कमी यानि एनेमिया को भी दूर करता है प्रेगनेंसी के दौरान आवले के मुरब्ब्बे के सेबन करने से गरवती महिला को कई तरह के रोगों से बचे रहने में मदद मिलता है अगर गरवती महिला चाहती है कि उनका सिसू स्वस्त एबं गोड़ा हो तो उन्हें अपने अहार में आवले को सामिल चरूर करनी चाहिए चोथा है फ्रेंट्स गरवा वस्ता के दौरान अनार का सेबन दोस्तों आपको बता दे अनार में हर तरह के पोशक तत्व मवजूद होते है जो गरवती एबं सिसू दोनों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है अनार के सेबन करने से गरवती महिला में होने वाली खून की कमी यानि एनेमिया को भी दूर किया जा सकता है प्रेगनेंसी के तीसरे महिने से गर्वती महिला को अनारका से बन अवस्थ करनी चाहिए क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फोलेट एसीड, आयरन एबं बिटामिन सी मौजूद होते हैं जो गर्वती महिला को स्वस्थ रखने के साथ साथ सिसु के मस्तिक विकास एबं उन्हें गोड़ा बनाने में मदद करता है पांचवा और अन्तिम है फ्रेंट्स, प्रेगनेंसी के दरान गर्वती महिला को अपने आहार में हडी साथ सब्जी एबं फोलों को अवस्थ सामिल करनी चाहिए क्योंकि इसमें भड़पूर मात्रा में बिटामिन्स, आयरं, फोलिक एसीड जैसे कई पोशक तत्व मजूद होते हैं जो सिसु को गोड़ा एबं स्वस्थ बनाने में मदद करता है तो फ्रेंड्स कैसा लगा हमारे वीडियो आप कोमेंट सेक्षन में जरूर बताइए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हम प्रेगनेंसी से रिलेटेड जो भी नए वीडियो आपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके